हेलो दिया इस्ट्रेंस और स्रश्वती इंग्लीज एकेडमी ऑनलाइन क्लासीच ऑनलाइन क्लासीच के अंदर बच्छो अभी मैं आपको जो लेटर्स लिखना सिखाऊंगा वो लेटर्स हमारे होगे E and F E कैसे लिखा जाता है और F कैसे लिखा जाता है तो सबसे पहले बच्छो आप जो भी लेटर्स लिखते हों उसके लिए आपको जो नोट्बुक हैं वह आपके फॉर लाइन की नोट्बुक को आप यूज कीजिए अभी हम लेटर्स लिखेंगे E और F सबसे पहले ए लिखने के लिखिया करना पड़ेगा टू पॉइंट बनाएं पॉइंट फॉइंट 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 बनाएं फिर आप सी बना लीचे पहले आप सी बनाएं यह कौनसे लेटर बना शी अब इस पॉइंट से आपको दर बनाएं आप लगाने यह आपका घां बन गयां कैवं गया बच्छो ए फोर अलिखकंट बन एक बनइफकर फोर मंण पॉइंट एं लिखॉआं आपकर शी ओललेस फिर इन पाल मैत मेटं सी बनाएं फिर घांट लगते लिखन जाता है क्या बन जाता है बच्छों इसी बनाया एक गांट इसी बन जाता है बनाया बनाया बच्छों बनाया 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 1, 2, touch point E, 1, 2, this is 2 point, it is E, यह कॉन्स लाटल बन रहा है बच्छो, E, बरी इजी है, क्योंड point बना के, जो आम नोट लगाएंगे तो E बन चाएगा, बना ही, 1, 2, यह आपने शी बनाया, यहांसे गांट लगादो, E, E बन जाएगा, 1, 2, शी, E, 1, 2, यह आपका शी, E, 1, 2, यह सी, यह E, पूरे पेज पे आपको E लेटर बनाने, 1 पेज पे E और 1 पे F, to let some secret, 1, 2, E, 1, 2, touch point E, 1, and 2, touch point E, 1, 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 2, touch point E, बनाया, यह आपको E, आपको E, आपको E, आपको E, पूरे पेज पे E बनाया, आपको E, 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 आपक बने गोचो इफ और एलेफंट अपनी कोपी में रेटिंग आपके नीटन क्लीन होने चाहिए जितनी रेटिंग आपके नीटन क्लीन होगी आप उतनी लेटर से अच्छे लिख पाऊगे कोपी में लिखे ओके बच्छों यह आपने क्या बनाया है यह कौंसा लेटर बनाया बच्छों आपने अब आम लेटर्स एफ लिखेंगे कौंसा लेटर्स एप एफ लेटर्स लिखने के लिखेंगे आपको इस्टेंडर लाइन बनाया है देर्ट डेर्स लोडस जे सानवाय है यहर अच्छों कर में अच्छों कर लेटर्स ऑrail 1, 2 & 3 okay this is standard line जा स्टेत लाइन ड़नों में से कुछ भी बोल सकते आप शिदी लाइन बोलद हैंडे में जा स्टेत लाइन जा स्टेत लाइन बति वी आ लर्निंग्लिस ना so use English language letters and words and sentence always use English English language का उप्यो करे sentence simple हो या long हो spellings आपको English language करने चेए now head down इसकत सर्थ थोड़ा नीचे कीजी ऐसे कीजी बचो अभी हम एफ लेटर स्लिपना सीख रहें किया अब जो बीच वाली जो लाइन है second line उस पर sleeping line बनाए one or two sleeping line यह आपका F letter बन गया आपका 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 यह आपकी F F for fish यह आपका F बन गया क्या लेटर बना F एक और F बने one two three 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 three one two three three one two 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 and three ok now, make a straight line straight line when I इस इस स्टेट लाइन फर्स शेकें थर्ड फॉर फ़िए एट नाइं टें लेवन अभी एम एलेवन एफ लिकेंगे कितने एलेवन आपको हैड़ डाउं ऐसे कीजिए बच्व हैड़ अब सेकिंड लाइन से क्या बनाने श्लिपिंग लाइन टेंड एस्लिपिंग लाइन ये फर्स्ट लाइन ये सेकेंड लाइन स्लिपिंग लाइन एक अपको क्या बन गया एफ क्या बन गया बच्चों एक एक फ़ फ़ फिश एक फ़र क्या वतं था तो टो डियर स्टुदेंस इस प्रकार से आपने एण एफ तू लेटर्स लिखना सीखा है कोई-कौई-कॉइटर्स अभी आपने सीखे एफ इम बिल्कुल इजी है और फ़ भी हिएई आप लेटर्स अपनी कोपर में बने हैं यह आपके मैं पॉइंट बनाद रहा हूं ऐसे भी आप बना सकते हो यह आपकी श्लिपिंग लाइन के पॉइंट है यह आपकी इस्टेंडर लाइन हो जाएगी यह आपकी श्लिपिंग लाइन हो जाएगी और इसका हैड डाउन हो जाएगा अब बन जाएगा 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 बनाए बच्छा अपनी कोपन में जितना आप इजी अपनी कोपन में बनाओगे इतने आप आराम से लान होगा बनाए पूरा लेटर एप यह और एप अपनी कोपन में आप इजी लिए बनाए यह बनाए और वन पे एप ओके इस प्रकार से आपने E और F लेटर्स बनाना स्रीखे राइट और लेटर्स टू इन नोटबूक राइटिंग आपके अच्छी होनी थी निटन क्लीन होनी चीए जब आपके राइटिंग अच्छी होगी तो यह आपको अच्छा इंट्रेस्ट आएगा तो बच्छो इस प्रकार से आपने E और F लेटर्स जो है अपने कोपी में लिखना शीखा लिखे वच्छो वन पेज पर E लिखिए और वन पेज पर F टू पेज यूज़ कीजिए